नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। एंड अगर हम न्यू अपडेट की बात करें तो इकोसिस्टम में अभी कोई न्यू अपडेट नहीं आया है। ओएस मोबाइल ऐप के डाउनलोड लिंक का हम सभी लोग वेट कर रहे हैं। अगर हम अदर पॉइंट्स की बात करें तो येस्टरडे रेड सर के लाइव सेशन से मैंने दो इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट किया है। पहला पॉइंट ये है कि रेड सर का नजाल सर के साथ टेक्स्ट कन्वर्सेशन हुआ था और ये कन्वर्सेशन लाइव सेशन से पहले ही हो गया था, जिसमें रेड सर ने नजाल सर को जाइटेक्स इवेंट में मिले हुए बड़ी सक्सेस के लिए कॉन्ग्रेचुलेट किया। एंड नजाल सर ने भी हम सभी को धन्यवाद दिया है सपोर्ट करने के लिए। एंड नजाल सर ने एक इंपॉर्टेंट बात बताई है कि अपकमिंग डेज में अदर लोकेशन में जो जाइटेक्स इवेंट होगा तो उसमें भी ONPASSIve पार्टिसिपेट जरूर करेगी। इसके अलावा जो हमारे इवेंट्स होते रहते हैं या फिर कोलैबोरेशंस, पार्टनरशिप, कॉन्फ्रेंस, ये सब कुछ तो जारी रहेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। एंड दूसरे पॉइंट के बारे में आपको बताना चाहता हूँ, रेड सर ने एक इंपॉर्टेंट सजेशन दिया है, इसे हम वार्निंग भी कह सकते हैं कि अगर किसी भी लीडर की तरफ से, चाहे वो रेड सर हो, मार्टी सर हो, गुरमिंदर सर हो, क्रिस सर हो, किसी भी लीडर की तरफ से अगर आपको पर्सनली कोई मैसेज आता है या फिर मेल आता है और उसमें ऑफर दिया जाता है प्रोडक्ट बाइंग के लिए, आपसे पैसे मांगा जाता है, तो प्लीज़ आप समझ जाइए कि वो फेक मेल होता है, फेक मैसेज होता है। हमारे कोई भी लीडर कोई भी लीडर आपको पर्सनली इस प्रकार के मैसेज या मेल नहीं करेंगे। किसी को भी अगर इस प्रकार के मेल या मैसेज रिसीव हो तो प्लीज़ आप उसको इग्नोर कीजिए, उसके लिए आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे सभी लीडर्स आपको गाइड करते हैं, अपडेट देते हैं। यहाँ तक कि मैं भी डेली यही करता हूँ, आपको अपडेट देता हूँ, इन्फॉर्मेशन देता हूँ, गाइड करता हूँ। अगर इकोसिस्टम में प्रोडक्ट परचेज करना है तो उसके लिए आपको प्रोसेस बताता हूँ, स्टेप्स बताता हूँ कि मार्केट प्लेस में जाना है और इस प्रकार से आप प्रोडक्ट को बाई कर सकते हो। मैं आपको गाइड करता हूँ, इन्फॉर्मेशन देता हूँ। सो हमारी तरफ से आपको कभी भी इस प्रकार के मेल या मैसेज नहीं जाएंगे जिसमें ऑफर दिया जाए, प्रोडक्ट परचेज करने के लिए पैसे मांगा जाए या और भी कुछ चीज़ें हो सकती हैं। अगर किसी को भी इस प्रकार का मेल या मैसेज रिसीव होता है सो प्लीज़ उसे इग्नोर कर दीजिएगा। हम हमेशा आपको बताते हैं फ्रेंड्स कि कोई भी चीज़ हो, ONPASSIve को लेकर कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी अपडेट हो, हर एक वीडियो में रिपीट करता हूं कि इसके लिए आपको बैक ऑफिस को लॉगिन करना है, यानी कि इकोसिस्टम को लॉगिन करना है, वहीं पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो एक सिंपल सी बात याद रखिए, ONPASSIve को लेकर कुछ भी प्राप्त करने के लिए, कोई भी अपडेट, इन्फॉर्मेशन कुछ भी करने के लिए आपको हमेशा इकोसिस्टम को ही विजिट करना है। इकोसिस्टम में ही आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। ONPASSIve को लेकर आपको अदर मैसेज पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई भी इस प्रकार का मेल या मैसेज रिसीव हो तो आप समझ जाइए कि वो फेक मैसेज है। इसके बाद हम एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन मेरे पास आया था कि सूरज जी, केवाईसी के लिए हम कौन सा डॉक्यूमेंट यूज़ करें, कौन सा ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो इसके लिए मैं आपको आधार कार्ड ही रिकमेंड करूँगा, क्योंकि आधार कार्ड में आपका पैन कार्ड भी लिंक होता है, आपका मोबाइल नंबर भी लिंक होता है और इस समय केवाईसी के लिए ज़्यादातर यूज किया जाता है। तो आप केवाईसी के लिए आधार कार्ड को ही यूज कीजिएगा, इससे आपका केवाईसी वेरिफिकेशन जल्दी ही हो जाएगा, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी फ्रेंड्स। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्विज के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। ONPASSIVE के सोशल मीडिया पेज पर ONPASSIVE की तरफ से एक इंपॉर्टेंट क्विज का पोस्ट आया था, मुझे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा है और काफ़ी लोगों ने इसका बहुत ही अच्छा रिप्लाई दिया, यानी कि कमेंट में काफ़ी अच्छा जवाब दिया है, इसलिए मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ। क्विज क्या होता है? क्विज यानी कि प्रश्नोत्तरी, प्रश्नोत्तरी यानी कि जिसमें प्रश्न भी होता है एंड सही जवाब के लिए ऑप्शन भी होता है, जस्ट आपको सही जवाब सेलेक्ट करना होता है। तो क्विज ये है, प्रश्न ये है कि which traffic source category in web analytics typically includes traffic from search engine like Google and Bing, यानी कि वेब एनालिटिक्स में किस ट्रैफिक सोर्स कैटेगरी में आमतौर पर गूगल एंड बिंग जैसे सर्च इंजनों से ट्रैफिक इंक्लूड होता है। मतलब गूगल जैसे सर्च इंजनों पर सर्च करके अगर ट्रैफिक हमारी वेबसाइट पर आ रहा है तो वो किस कैटेगरी में आएगा, डायरेक्ट ट्रैफिक की कैटेगरी में आएगा या फिर रेफरल ट्रैफिक की या फिर ऑर्गेनिक ट्रैफिक या फिर पेड ट्रैफिक। इन चारों में से कौन सा जवाब सही है उसको सिलेक्ट करना है और कमेंट करके आप सभी को बताना है। इसके रिगार्डिंग मैंने कंप्लीट वीडियो भी बनाया था, ट्रैफिक के रिगार्डिंग मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया था जिसमें direct traffic, referral traffic, organic traffic and paid traffic के बारे में कंप्लीट एक्सप्लेन किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल को विजिट करके आप वो वीडियो देख सकते हैं एंड इसका सही जवाब आप दे सकते हैं। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि ये क्वेश्चन यानी कि ये क्विज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, इससे आपको थोड़ी नॉलेज भी मिलेगी। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके बारे में मुझे आपसे बात करनी थी। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।